नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जनरल अवेयरनेस के कुछ important questions Himachal Pradesh police constable written exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं, तो वीडियो पे एंड तक बने रहिए। अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, in which district of HP is Sorang lake. तो सोरांग लेक जो है वो है आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोरांग लेक, सोरांग झील जो है वो आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a tributary of the Ravi. तो रावी नदी की जो सहायक नदी है तो इसमें से है ये है आपकी बादल है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रावी की जो सहायक नदी है, ट्रिब्यूटरी है, वो है आपकी बादल। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, which passes joins outer and inner Siraj. Outer और इनर सिराज, इनर सिराज को कौन सा पास जोड़ता है, कौन सा दर्रा जोड़ता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये आपका जलोड़ी दर्रा है, जलोड़ी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। जलोड़ी पास जो है वो आपको, वो आपका आउटर और इनर सिराज को जोड़ता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, in which district of HP is Guru Ghantal Gompa. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में गुरु घंटाल गोम्पा, गुरु घंटाल गोम्पा स्थित है? तो यह आपका लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, Rakcham Chitkul, Chitkul sanctuary is near. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये आपका कल्पा के नज़दीक है, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में ये पड़ता है। Rakcham, Rakcham Chitkul sanctuary is near, ये है आपकी कल्पा के नियर है, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में ये पड़ता है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, at which place in Shimla district there is a sheep breeding farm. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिप ब्रीडिंग फार्म शिमला में कहाँ पर है? तो ये आपका ज्यूरी में है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। भेड़ प्रजनन केंद्र जो है वो आपका ज्यूरी में है, डिस्ट्रिक्ट शिमला में ये पड़ता है। अगला प्रश्न है, in which city of Himachal Pradesh was the first branch of branch of all women bank opened around 2014। तो ऑल वुमेन बैंक ओपनड 2014 के आसपास हिमाचल प्रदेश में पहली ब्रांच कहाँ पर थी? तो ये थी आपकी डिस्ट्रिक्ट शिमला में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। Shimla city of HP was the first branch of the all women bank opened around 2014। Next question है, near which place in Shimla district is Sippi fair held. तो ये आपको पता होना चाहिए कि सिप्पी मेला जो है वो कहाँ मनाया जाता है? ये डिस्ट्रिक्ट शिमला में ये मनाया जाता है। तो शिमला के किस स्थान के नज़दीक ये मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है मशोबरा के नज़दीक। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मशोबरा स्थान के नज़दीक यानी कि शिमला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, तो वहाँ पर सिप्पी मेला मनाया जाता है।
अगला प्रश्न है, which state of India is the Kuki tribe mainly found. तो कुकी ट्राइब ट्राइब जो है वो मेनली कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं आपके मणिपुर स्टेट में पाए जाते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुकी ट्राइब जो होती है जो मेनली मणिपुर में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, what is the motto of NCC. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एनसीसी का मोटो क्या है? ये है आपका unity and discipline. Option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, who played the role of Kasturba in the film Gandhi. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी मूवी में कस्तूरबा का रोल किसने प्ले किया था? तो ये किया था निर्मला सेन ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, who is the author of a passage to India. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए पैसेज टू इंडिया के ऑथर कौन है, लेखक कौन है? ये आपके एम फॉरेस्ट फॉर्स्टर है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ए पैसेज टू इंडिया के लेखक हैं एम फॉर्स्टर। अगला प्रश्न है, M S Swaminathan is a. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एम एस स्वामीनाथन कौन थे? तो ये थे, ये कौन, कौन है? ये है आपके एग्रीकल्चर साइंटिस्ट हैं, कृषि वैज्ञानिक हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। M S Swaminathan is a agriculture scientist. अगला प्रश्न है, which passes joins Chamba and Bhattiyat. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चंबा, चंबा और भटियात को कौन सा पास जोड़ता है? तो ये है आपका बसोदन दर्रा जो है वो है आपका चंबा और भटियात के बीच में है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, in which district of HP is Kardang Gompa. ये कारदंग गोम्पा कहाँ पर है? ये है आपका लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कारदंग गो, गोम्पा जो है वो आपका लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, near which town is Tunda sanctuary. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तुंदा सेंचुरी जो है वो कहाँ पर है? तो ये आपकी चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। भरमौर उपमंडल में ये स्थित है तुंदा सेंचुरी जो है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, at which place in Hamirpur district of HP there is a ship there is a sheep breeding farm. तो शिप ब्रीडिंग फार्म हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पर स्थित है? तो यह है आपका ताल में है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और डिस्ट्रिक्ट शिमला में जो पूछा गया था प्रीवियस क्वेश्चन में, इससे पहले के क्वेश्चन में, तो वो था आपका ज्यूरी में था। हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पर है? ये है आपका ताल में। अगला प्रश्न है, for which game did Rajiv Nayyar get Parshuram award in 1997। तो उन्नीस सौ सतानवे में रा, राजीव गांधी को किस खेल के लिए परशुराम अवार्ड दिया गया था? तो वो दिया गया था आपका क्रिकेट से, क्रिकेट के लिए। तो राजीव नैयर का संबंध किस खेल से है ये भी पूछ सकते हैं, तो वो है आपका क्रिकेट से है। उन्नीस सौ सत्तानवे में, नाइनटीन नाइन्टी सेवन में वैसे उन्हें परशुराम अवार्ड से नवाजा गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछ सकते हैं कि राजीव नैयर को परशुराम अवार्ड कब दिया गया, तो ये दिया गया था नाइनटीन नाइन्टी नाइन्टी सेवन में। क्रिकेट खेल से वो बिलोंग करते थे। अगला प्रश्न है, in which region of Himachal Himachal Pradesh is Andhra hydel project. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंध्र आंध्रा हाइड्रल हाइडल प्रोजेक्ट कहाँ पर है? ये है आपका रोहडू में है, डिस्ट्रिक्ट शिमला में ये पड़ता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछ सकते हैं कि आंध्रा हाइड्रल प्रोजेक्ट किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो वो है आपका शिमला डिस्ट्रिक्ट में, रोहडू में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, where is the Indian military academy. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ पर है? तो ये आपकी देहरादून में है, उत्तराखंड स्टेट में ये पड़ती है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इंडियन मिलिट्री एकेडमी आपकी देहरादून में है। अगला प्रश्न है, in which state of the of India is the Munda tribe mainly found. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मुंडा ट्राइब कहाँ पाई जाती है? ये पाई जाती है मेनली बिहार में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मुंडा ट्राइब ये आपकी बिहार स्टेट में पाई जाती है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। Thank you friends.